मां की कसम खाता हो बहुत बढ़ी घर्पड हो गई है एक भी मचली नहीं फंस रही है उसमें चारा है भी या नहीं है ना चारा इसा करते है शकउन तला के घर के पीछे वाले तलाब में चलते है क्या पता कुछ मिल जाए अरे महां ग्या तो मेरी माह बहुत रहीगी अरे कम से कम आख सिखने को तो मिलेगी अरे शकुन तला को नहाती हुए देखेंगे अरे चोड़ यार अरे उसका नहाना कैसे मिस्स कर सक कि रुक्रुक मैं भी आ रहा हूं कि सुनो अन्ता पाणी दुकान पर है क्या बहुत बड़ी गड़ब्ड हो गई है क्या होगी असे अरे चलना अरे इस तरफ चल तरफ तो चल तरफ क्यों जा रहाता तू हां अन्तल औनी भाई तू है क्या बाद है पूरा का पूरा अर्यांतुरू तूमें ढूंड रहा ऑन्हीं पता होना चाहिए मैं कहाम में भाएंग सुछ न्यक्राय मुए हो रकाल है हाल यह थे क्यों जब तुमारी बेटी ट्यूशन से घर जा रही थी तो उसने अपने फोटो स्टूडियम में उसे बंद कर दिया है मेरी बेटी को तुमारी बेटी जब तद तुम पैसे नहीं लोटाओगे वो बेटी को नहीं छोड़ेगा मैं उसको मेट्टी में मुला दूंगा माई कुंगो उसको क्या कर रहा है उस बच्ची को छोड़ दे तलित अगर मर्द है तो नीचे आपै एक बास सामने आजा फिर पता चलेगा मैं कौन हूँ अगर मेरी बेटी को कोच्छुआ तो मैं सेरी तुम कुछ नहीं करेगा बेटी बाई यहीं हो गवराना नहीं बेटी अब मेरी बेटी देख रही है उपसे अब मेरे पैसे उपर भीजवा दो किस तरह की पोलिस वाले हो तो वो एसाई आसपास नहीं है नहीं तो उसे बचा लाते बखवास बंद करो बात करता है चाचाओ ए लड़की चिल्लामात अरे भ तुम्हारे मालिक है उसे बात करो पंचाद के मेंबर हो तुम मुझे इसमें मठ धके लो मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं था वैसे तुम्हें सच में लगता है कि जॉयकुटन मेरी बात सुनेगा मैं वहां पर चाय पीने गया था जब लॉटकर देखा तो उसने लड को बांध रही थी तभी वहां पहुझ गया और गाय उसकी मा को कैद कर लिया जब पैसे दिये तभी दोनों को छोड़ा ऐसा है अरे चला ना पीने चलो नहीं सब चुपकर रहे अरे मुझे लगता है समय आ गया है चलो पीछे हटो अगर किसी वह खोन देखके चकर आता है अगर तेरी बेटी होती है ना तो पता चलता है कि प्रेस्ट लॉट फदर आज के लिए और हमेशा के लिए काश में ऐसा कह सकता मेंबर पर मैं हूं केहते कर कुण जोए अरे यार मेरी बात सुनो आपनी की पेटी को अपनी दुकान में बन कर लिया है अच्छी कोचुं केरी का जोई कुटन हाँ वही पैसे चाहिए थे अरे फादर तो भी किसी का कनफेशन ले रही है उसके बाद हम आजाएंगे थोड़ा जल्दी आ सकते है क्या ओ कैसा होगा अगर हम उसे प्रार्थरा में बुला लें हाहा ओके लगता है प्रार्थरा में लोगों की पादर को बुला दिया है पांच मिनिट में वह सुल्जा देंगे मेरी बेटी उपर ही है तो वह उस गुंडे से उदार लेने के पहले ना इसके बारे में सोचना चाहिए था अगर तुने उदार दे दिया होता तो यह सब क्यों होता अब आप सामका से खुलवा तो अभी दर्वाजा है दर्वाजा खुल दर्वाजा मेरी बेटी को नीचे उतार वरना मैं खूंद कर दूंगा ते वह सब ठीक कर दूंगा है तू क्यों होती है मैं आगे आओ रहे हैं अधे देखो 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 फादर आ कहा आजो अटो पीच अटो अनगों मैं आज जाए तूर लो कर दो मैuite मैई मैें वाजैorn मीटी को चुद वाप टो कि अन्ता पानी ना अँच अँच मेरी बेटी को वाँ उपर बंद कर दिया उसने दर्वाजा खोल जो कुटन ठेक है ए कुझो दर्वाजा खोल अब देखो में कैसे दर्वाजा खोल था हूँ पाइए चली फादर चलूंगे तो हमारे पहुंचने तक पूरी बिल्डिंग गिरी जाएगी आँ अन्ता पनी आओ और वह मक्कली को भी बुलाओ चला तुम चलो रोका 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 मैं देख्टा अरे अरू देख्टा अब उससे बात करेंगे ना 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 कुछ बोलनेगा नहीं बहार निकालो देख्ये इसकी हरकत चल बाहर आजा मेरी मेरी बच्ची मेरे पास वादर बुलाते हैं और मरने से पहले तेरे दादा जी भी मुझे फादर बुलाते थे इसलिए मुझे बीच में आने का हक है अब ज्यादा कुछ बोलेगा ना तो सही करेक्ट है और फादर मुझे मेरे पैसे वापस चाहिए बस इतने पैसे देने बॉल तीस हजार रुपए और अट महीने का व्याज पूरा कितना हुआ बॉल पचास हजार रुए साही है यह बहुत ज्यादा बोल रहा है तू यही तो मेरी कमाई है बेटी तुमें इन सब से दरने की जरूत नहीं है यह तो जो कुटन है पस थोड़ी सी शरारत की वह ऐसे दुबारा निकरेगा यह लास्ट टाइम है यह ना जो कुटन अरे कुछो यह दे दो पैसे पाशा कर दिया आज पूरा गाउं यहां पर तेरी वजह से आया है अब तो तुशे तेरे पैसे मि कंफेशन के लिए आ जाना क्यों इस चोटी बच्ची की बद्वा अपने सर पे लेना चाहता है यह जिन्दे की एक बिजली के तार पर बैठे होगे कवे की तरह होती है किसी भी तरह करन लग सकता है और तो एसे काम करता है कंफेशन के लिए आ जाना मैं तेरी रहा देखू लगता है आज रात को यहां बारिश होगी है मकली आज जरूर होगी है तुम्हें लगता है कि फादर सो गए होंगे यार लाइट जल रही है वह शायद तुझे लेक्चर देंगे आप जो न अपनी दोती नीचे कर लो कहीं वो इस बात का बुरा ना मान जाए पादर जो ए यह के लिए आने दो उसे अंदर हम उन्हों ने तुम्हें अंधर बुला है यह आपने पापों का प्राश्चित कर लो तुम्हें भी एंफेशन करना आ एक्या नहीं नहीं परमेश्वर दिखाना आप यह क्या फादर कुछ कंफेशन ऐसा जो मैं फादर के पोशाक में नही स्टाइल है कमीने तेरी हिम्मत कैसे विए उस छोटी सी बच्ची को बंद करने की हां जब अंता पनी को तुन्हें पैसे उथार दिया थे तो उससे वापस ले ना उसके परिवार को भीच में क्यों घजिना तुन्हें कौन सा बिजनिस करता है रहे तुचोग पर और इस हफते तुन्हें कितना कमाया बोल जल्दे इस और कुछ नहीं जूट बोलता है मुझे पता है वहाँ तेरा कोई बिजनेस नहीं चलता है वहाँ पर तु काम करता है ड्राग्स, दारू और लड़कियां बेचने का दुकान तो बस नाम के लिए करता है ताकि तु मज़े ले सके हाँ सही है ना इधर आप, आई इधर जब तु दुझे दर्वाजा खोलने के लिए बोला तो तुने चावी मेरे मूपर फेकी हाँ बोलना मेरे साथ खेल खेलेगा अब यहाँ से बाहर निकलते ही सीधा चौक पे जाने का और तुझे दुकान से जो चाहिए वो लेले और शटर बंद करके आजाना समझा वो शटर मुझे बंद दिखना चाहिए और अब से कोई भी फोटो दिखाना गाओं में पैसे उधार देना यह सारा धंदा बांद तल सुभा अपने पिता के खेत में जाना और खेती करना समझ गया ना और यहाँ पर गंद मचाना बंद करते यह मेरा आदेश है महीने यह अप्त में एक दो बार अपने महा से मिलने जाना चल निकल अरे आराम से आज तुने शटर बन नहीं किया ना जोकुटान तुना कुछ इस जगह पर में कोई भी आदिश देता हूं ना तो फाइनल होता है और ना इसके सद और कुन था बोबच्चन वहाँ है यह आजा आज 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 आज़ आज आज आज़ अब बारिश हो सकती है अब जाओ जाओ कि संबाल के और इसका क्या करना है अच्छा सरा सवन त तुमसे पहले मैं कनफिशन दे रहा था हाँ हाँ चलो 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 ना राजेंद्र तुहारा टेड़ा और दो नमर का साधा मुझे पसंद आया लेकिन उसे ब्रिज के उस पार ही रखना इधर मतलाना कैसी बात कर रहें भाई मेरी बात तो सुनिया है मैं तुम दोनों से बात कर रहा था मुझे इस धंद में बीच का आदमी नहीं जाए मैं कर सकता हूं ताकि हम दोनों को फायदा हो सके देखो बेटा मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बिठाया कि तुमने साफेद कपड़े पेने आया तुम्हें एमेल ले हो तुम्हारे बुड़े दा कैसी हो बिठिया हाई चाचा ओरे ओजा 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 ये लो तुम्हारी ए कहां चेलेगा है सब लोगी मारके कहे हैं दो पहर तक लोटेंगे आप अंदर आईये इसे खाना नहीं देती हो गया दिन मदिन पतली हो रही है बस लंबी हो रही है फादर क्या तुम अपना पोश हो तुमोरे खुदोसी हम नहीं होगरा है तुम्होरे सिधा उस्हूर खुद के पिता भी तुमुम्हेन ऑफ जा निकल जाते हैं यह जब नहीं सुन्ते है तो मैं उनको मारता हूं वो भी थोड़ा साar ऐसा हमारा सिस्ट्म है और वो उन्को पसंद लिया रहीता वारी मेरा मतलब है कि जो तुमारे पस कनफेस करने आते हैं उन पर हाथ उठाना पाप नहीं है क्या कैसा पाप है उसमें कभी-कभी जीजस मुझे खुद बताते हैं या अदमियों पर थोड़ा कठोर बनो तो मैं उनको अपने चेंबर में लेके चला जाता हूँ अगर मैं परमेश्वर की बात नहीं मानूगा तो यह तो पाप होगा ना परमेश्वर जैसा कहते हैं फादर बिल्कुल वैसे ही करता है ज़रा देखो कैसे शर्मान है तुम्हें पता ही ये फादर कैसे बना है क्या भी ये सात्वी में था जब इसके पापा को यह आईडिया अरे उस वत सीक्सथ की गरम्यों की छुटी थी जब इसके पिता इसे ऐलजा किया अचा माँ लुट खाने को मिलेगा गया कोढ़श्थ डादी आओ अदर चलो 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 आओ बच्च ओ आजाओ अफुल büyük विनैय हा पापा बेटा मुझे तुमसे एक बहुत ही सीरियस बात करनी है यही ना कि मैं मारा मारी ना कोड़ी तुम जितना जगड़ा करना चाहो कर सकते हैं को इटेंशन ने तो फिर क्या पापा देखो बहुत समय पहले तुम्हारे पैदा होने से पहले जब तुम अपनी मा की कोख में थे उस समय तुम्हारे नाना और नानी ये कसम लेना चाहते थे कि वो तुम्हें फादर बनाना चाहते तब मैंने मना कर दिया था कि हम तुम्हें आ खर फाडर क्यों बनाइंगे ने पर आप मेरी एक इच्छा है बेटा अब मैं कसम लेना चाहता हूं तुम्हें बनाने कि तुन्हें क्या लगता है तुम्हें ये बात पसंद है नहीं पापा मुझे पुलिस वाला बनना है और सब मेरे पास एक आइडिया है बहुत अच्छा दिख रहा बेटा इनिफॉर्म तुम पर बहुत अच्छी जच रही है अठारा सालो तक मैं पासिंग आउट पडेट के लिए बैठा हूँ तुम्हें बदा कितने ओफिसर्स मेरे सिले हुवे इनिफॉर्म पेंते हैं और बड़े अफसर बन जाते हैं खुब तरक्की करो यह तुम्हें टाइट है लूज कर सकते हैं क्या हाँ जरी अरे वो अर्कत का बिनी तुम्हेरे अंकल के सथ लड़ रहा है अच्छा और वो अभी हॉस्पिटल में उसका गला काट दूँगा मैं पर दूब निल का चोकरा है ना कब से पुलिस वाला वन गया जानता है जब मैं दस्वी कक्षा में था ना तो एक आदमी ने मेरी मां को गाली दी थी तभी मैं पहली बार पुलिस वाला बना था और उसके बात तो बहुत सारे मौके आये थे मेरे सामने सब्सक्राइब अब मैं बुढ़े रास्ते से हच चल दो हमने तुम्हारे अंकल को वही दिया जिसके वो हकदार थे और जब वह बाहर आएंगे तो दुबारा करेंगे तुझे भी चाहिए क्या जो तुने मेरे अंकल को दिया वही तुझे देने के लिए आया हूं हम जो एक बार किसी को द अब तुने हाँ अब अब याँ अब अ करो चाहिए और ने अब आगे पेरे गहर पे अगे तमा शाकर होगे अब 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 शेरी अब तुझे रोकना उसे एए? है? है जब शवब अजार बालोसे आरसे आर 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 अब क्या बापा? अब क्या बापा? हो गया? मैं बस सिसी का इंतिजार कर रहा था चल अंगर बैट लगता है मुसीबत हो गई क्या हुआ भाई? अब क्या हमें रोड पे ही सेटल्मेंट करना होगा? पुलिस्टेशन आजाते तो वहां बैट के आराम से चाय भी के बात करते? तुहारा मदलब तुहारे पिता की दूसरी शादी में ग्या चाय पर बात करनी है? तुम्हें कोई भी बात करनी है मेरे वाकिल से बात करो यहां तुम मेरी गाड़ी में बैठो अरे छोड़ना है यार जब तक मैं जिन्दा हूँ तुझे लगता था कि मेरे बेटे के साथ स्टेशन जा पाएगा यह यह यहां नहीं खत्म होगा होगा तुझा और यॉनिफार्म बदल किया अभी वैसे तुखतम कर सकता है यहां पर अभी ठाने जाके कुछ और आफिसर्स को लेकिया फिर देखते हैं यहीं सेटल करते हैं तब तक मैं घर नहीं जाओंगा मुझे आखे दिखाता है अरे पाप प्रियारे अगले दिन मैं उसे सेमिनार ले गया अगर मैंने इसे पोशाक नहीं पहना ही होती तो मुझे सूली पे चड़ा देता सुमबत तुमारे पता जी भी कोई कम नहीं है तुम सुनते जाओ बहुत कहानिय भागी इससे भी बहुत बड़े अगर सुनोगी न तो घर छोड़के भाग जाओगी और आखिर में मुझे बस एक ही बात कहनी है चर्च के फेस्टिवल के दौरान एक पुराना रिवाज होता है पुराना हिसाब चुकता करना इस बार वो तो नहीं हो सकता अगर तुम्हें पुराना हिसाब चुकता करना तो वो फेस्टिवल से पहले करो अगर उस दौरान किसने बखेड़ा खड़ा करने की कोशिष की न कोई मार रहा है कोई मार खा रहा है और कोई देख रहा है तो उन सब के लिए मैं हूँ चर्च का योगदान होगा, सब के लिए फ्री ये काम खोद मुझे परमेशवर ने सौपा है, समझे और मैं उनके इशार ओपर चलूँगा तो अगर किसी ने भी कोई गड़बड की ना, तो उनको मैं देखूंगा फदर, एक बाद हम भूल गए लड़गियों को छेड़ने वाले ना, उनको भी मैं देख लूँगा वो नहीं, पिछली फेस्टिवल की वक्त हमने बात की थी कि सभी भक्तों को हमें खाना खिलाना होगा मैं तो ये भूली गया था, इतने पैसे तो नहीं है एक बार जिन्दा ओपर जाएगा तलाब के दोनों तरफ से भक्त आएंगे कोई भी आए, किसी भी से में आए, हमें उनको खाना देना ही पड़ेगा और हमें इसकी जिम्मदारी लेनी पड़ेगी हम इस चीज के लिए बिलकुल मना नहीं कर सकते अब हमें इस काम को मिल जूल कर करना होगा फादर, उसके लिए मैं पैसे दे दूँगा अच्छा खाना बनाते हैं, फिश करी उन सब के साथ अगर कोई ताड़ी को दुकान पर रुकेगा तो ताड़ी फ्री में मिलेगी क्या गाँ? अप्पम और बीफ करी मैं बस दोनों के साथ में ही बोला है अच्छा अपमस और करी जोई की तरफ लिख लो दोनों में से एक ही है ना? अरे नहीं जोई लिख देते हैं ना? कुछ नहीं कुछ नहीं हो जाएगा हो जाएगा ताड़ी दुकान की करी बहुत अच्छी होती है फादर, इतना सब खारा खाकर कुछ लोगों का वर्ताव बिगड सकता है तो क्या हमें यह करना चाहिए अरे करी देते हैं, चलो सारे काम तो हो गया सब को स्मूथ ली हो जाएगा फादर, क्या सीनियर फादर भी आएगे यहां पे फादर एक दिन पहले यहां पर आजाएगे अब तो खुश हो न आप चलो सब को सेट हो गया आप लुक जा सकते हो चलो चलो उठो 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 चलो चलो जोई कल ताड़ी की दुगवन पर आऊँ गया कभी भी आई फादर यह देखो फेस्टिबल सिक्स और सेबिंद को है तब साथ ही रहना कम से कम हां ठीक है कोशिश करूँगा तुम हमेशा पापा के साथ ही क्यों रहती हो इसका क्लास व्लास कुछ भी नहीं है यह मेरे साथ रहती है तो कुछ हरकतों से मुझे बचा लेती है ठीक है मैं मिरता हूं पापा केसे हैं उन्हें नों दुबारा शुरू कर दिया दिन में कम से कम चार पैग होते हैं उनकी हालत तो अच्छी है डॉक्टर करें वास उनकी लीवर थोड़ा सा खराब हो गया इस रफ्तार से वह चलते रहे तो फेस्टिवल से पहले ही कबर में दफन हो जाए उनके साम जब से जो कुटन के दुखान बंध हुई है तब से बोबाचन बेरोजगार हो गया है अब ये सारा दिन ताडी के दुखान पर बैठता है क्यों तुम्हें वो लोग वहां बैठने के पैसे देते हैं क्या नए बिलकुल नहीं तो ये पूरा दिन वहां क्या करता है उनकी नौकरी चली गए ना इसलिए ओ श्याद वो प्रार्थना करता अपने दुखों को कम करने की लगता ऐसे कंफेशन की जरुवत है अचा है काम करो उससे को साथ बज़े चर्श में आने को बाकी मैं देख लूँगा उसके दुखदर्द कम हो इसलिए मैं मदद करूगा ठी ह खुशी हो या दुख सब लोग ताड़ी के दुकान पर ही जाते हैं वो गुंडे जो कुथां के कबजे से बाहर निकल गए ये तो अच्छा हुआ ना सलमा लेकिन भाई भले ही वो गुंडा क्यों ना हो लेकिन वो पैसे बराबर दे देता था तो समस्या बेरोजगारी है देट नौकरी होती है तो सारे दिन काम करता है हमारा ध्यान भी रखता है कि वह अज़ारे साथ काम कर सकते हैं बगर उन्होंने ना कह दिया पर जोब को अशाय है तो च्छोड़ों अभी जा सकता यह तो हजड़ो मैं चाहरू में पिछले पांच छे सालों से कह रहा हूं इ वो कली पोलाची के लिए रवाना हो सकता है अगर तुम्हें पैसो की ज़रोद है तो उज्वाइ भाईया से ले ले लेना और जितना वापस दे सकते हो उतना संड़े को देना ठीक है फादर क्या आप उनसे बात कर सकते वो इसकी बात नहीं सुनता हो है एल्डस तुम जा सकते हो भी डरो मत मैं उससे बात कर लूंगा उसे रास्ते पर ले आएंगे वो कल पोलाची चला जाएगा और उसके अगले दिन वो मिल में काम शुरू कर देगा यह मेरा वादा है ठीक है फादर ठीक है ठीक है फादर और एक इंसान की मदद हो गईग क्यों बड़ी बड़ी डिंगे माथ वाकना उसे नौकरी पर रखवा देना समझे हाँ जरूर रखवा दूगा क्या मैंने अल्दोस को नोकरी नहीं दिलवाई थी एक लकणी के कार खाने में क्यों में यह सच कर रहा है क्या है यह तो महीर है यहां से लोगो को निकालने के अब मेरा मतलब नौकरी लगवाने के लिए चलो ठीक है आगे बढ़ो मैं तुमको शाम्पी अच्छा सुनो क्या तुम उसके घर पर ट्रांसफार्मर फिट करने वाले हो क्या मुझे बता है तुमने उसके भाई ऐसा कुछ नहीं है तुम बेवजा कि आरे चलो यहारा हमें इस आलेंड पर सब सही करना होगा आपको पता है यहाँ पर समस्या खड़ी करने वाले अकसर कौन होते हैं कौन होते हैं मैं आपको बताता हूं पहले पुन्नो लोमडी उसका देख पूली पोर्स तुनियापन प्रद्यूब्न अब यह क्या बात हो गए यही तो समस्या किया रात में बुला यह कह कि हम उने करकर के कनफेस कर वाएंगे तो अपनी गल्दी का हैसास भी होगा तो मैं कर सकता हूं हम आज ही कर सकते हैं क्या लेकिन आज बहुत देर होगा अगली अबर बस इत्रही नहीं पादर और और वी कुछ चीजियां जो सही करनी होगी पाद कि यह इतनी रात को क्या ढूंड रहा है कुजे लगता है कुई साहवा दुश्शंथ है जो शकुंतला तक पांचने की कोशिश कर रहा है जा पकड़ ले हां उसको रंगे हाथों पकड़ते हैं जालो अच्छा तो यही है जो बंद दुड़ता है हम जो पत्तर प्तर प्था क्यों आर्रहा है जो है चुछ तो बात है तुछ में तो तुछ तो बात है तुछ में तू है क्यों घूष पैठी आ तुझे पुनपन लोमडी, यहां अंधेरे में धारू पीने आया है, नहीं, भूल जल्दे, नहीं, तो फेर, बुझे बस थोड़ा सा घास में चाहिए था, क्यों खुद को जलाना है क्या तुझे, बहुरत बिचारी मुश्किल में, इसलिए पंचायत ने बड़ी मुश्किल से यहां पर सारे रास्ते पर लाइट लगाई है, और यह चौदा भी लाइट है, जो तुने आज तोड़ी है, फागल बुढ़े है, कल पंचाय जाना और सभी का पैसा भर देना तू, पर मैंने तो सिर्फ चार ही तोड़े हैं, बस, चौदा, तो में पूरे चौदा तोड अगल पर दोड़े हैं, जोट बोल देखो क्या कर रहा है, अच्छा वा मेंबर तुम आगए, यह पूरे चौदा पैसे देगा, मन्जूर है क्या, बोल मन्जूर है क्या, अगर पैसे नहीं देगा ना तो सब के सामने बहिजद करूगा, और तेरी बीवी बता दूगा, नह क्या बता पैसे, वह बता बता बता, चल गर जा, ठीक, गादर यह तो दुपआरा उसी तरफ जागा, अ मेरे घर, यह उसका घर है, मुझे इसराफ जाक, मैंने बस चार ही दोड़े है अर्षान अगर तुझे कुछ बी अर्जेंट जलाने की इच्छा हुई ना तो घर पर बचा कुछा घसलेटे वो ले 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 लेना घसलेट लेने के लिए इसी के बास आना पड़ेगा तुम कहां से आ रहे हो अब पार्टी ओफिस से आ रहा हूं अरे वैसे भी तुम लोग कल मिनिस्टर के खिलाफ ब्लेक फ्लग मार्श निकाल रहे हो ना शायद उसी के लिए मीटिंग होगी नहीं नहीं वो सक्ताइस को है कल तुम मिनिस्टर दिल्ली में होगा अगर हम कल काले जंडे दिखाएंगे तो उसी जंडे में हमें लिप्टा देंगे ठीके जाओ हाँ तो कल मिलते हैं चलो पुट नहीं हाँ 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 वाई सेंडबा दे नमस्ते अरे भाई तु यही था मैं और का रहा हूंगा ले तेरे माते पर क्या हुआ है वो एक नाडियल उपर से कहते है कि नाडियल का पेड़ और नाडियल कभी लोगों पर नहीं गिरता सही है मुझे नाडियल है उसके पेंड से चूटने लगी है उसकी डाली से लगी है तु सच कह रहा है ना एक तम सची करेक्ट जगह पर लगी है सर फटने सबज गया मैं थोड़ा बैट जाओ किया आओ ना जल्दी जाना वहां जाओ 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 उसे कह चाहिए वो देख अटो ना थोड़ा अटो हाँ ठीक है मेरा मैसेज तुमने देखा ने कौन सा मैसेज तुम को यह अर्जुन चीज देख नहीं सकते क्या था बताओ तो अगले संड़े मुझे लड़के वाले देखने आने वाले है ममे को वो लोग बहुत पसंद है आने दो चाहो गया परिशान क्यों है हाँ ठीक है आने दो उसे मैं उसी से शादी कर लूगी जिस बोट पर तुम बैठी हो न उसको मैं डुबा दूँगा समझगी न हो डुबा दो यहाँ पर सभी बत्त की तरह पानी में अच्छे से तेर सकते हैं हम तेर के चले जाएंगे समझे सुनो मैं किसी तरह उस गधे का नंबर ले लेती हूं तुमें ही उसे घर आने से रोकना पड़ेगा एक बर उसे मिलो तो सही हम मज़े लेंगे ना मैं नहीं चाहती वो है वो किसले अगर वो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आ गया तो मैं धोके बास बन जाओंगी ना ली जो इसमें साफ है क्या दूंगा एक मैं यहां पागल हो और तुमें सांप सेड़ी की सूच रही है तुमें ता टेंशन क्यों ले रहे हो है तुम थोड़ी देर चुपनी रह सकती हम क्या है अंदर चलो ए चलो अंदर चलो तुमें बिलको डर नहीं लगता है क्या तुम हुआ है फिए एग येलव येलोग है यहाई वल्होज पी तुमने अजै यह पीने में कैसे शर्म है एह है यह तो फादर के बलट किया वाद के यह है तुद एक यह तुछ टरह का बाप है तुछ अगर तरह बेटों से शादी कर दिया तो उसके खर वालों से बात कर नी चाहि वो नहीं माने गई तो क्या करता अरे तुम सोचते ही क्यों फादर हमें लगा कि बच्चों की इक्षा के साथ हम खड़े रहेंगे कोई लड़का कल उससे मिलने आये था और उसके घरवाले भी उसे पसंद आ गये तुम्हारी दो बेटिया हैं तुम क्या करोगे अगर हो घर अब तक नहीं तो जाओ घर जाओ अभी देखे फादर हालात इतने भी बुरे नहीं है जितने आप समझ रहे हैं पिदाजी सब सुर्जा देंगे अपना मुह बन कर पादर प्लीस कुछ करिए ना जो चुक्चा बैक और तु घर जाओ भी जिस किसी ने उसे घर से भागने में मदद की है ना वो उसको घर पर भी ले जाएगा तुम उसको ले गए थे तुम्हें उसके साथ जाना चाहिए था समझे तो जैसे ही पहुंच जाओगी मुझे फोन पर कॉल करना अब जाओ बच्चे गलती करें तो उन्हें सही रास्ता दिखाना चाहिए ना कि उनका साथ देना चाहिए अरे कैसे बाप हो यार तुम यहां पर भी दो एक लड़की है क्या हमेशा छोटी-छोटी बातों को लेकर मेरे पस सीधे दौड के चले आते हो अब बताओ इस बर मुसे कौन सी बात चुपाई है मुझे लगा कि आप माने तो सीधे चर्च पे आजाना मैं देख लूँगा ठीक है अगर दुबरा ऐसा कुछ किया ना लिजो तो मुस्ते शादी नहीं कर पाओगे मैंने इससे भी बुरे-बुरे हालत संभाले हैं तुम मेरा क्लास खत्म हो गया क्या नहीं वो ठीक है अभी जाके खाना खालो और अ जाएगे वो अपने भाई के सर पर डाल दो सब क्यों करना पादर को उससा आता है वह पागाल रते हैं मजबूर मत करो हाँ चलते हैं लोग लगता है बात बन गई तुम्हें अच्छा किया फादर तुम्हार थोड़े दिर वाहां रहते ना तो वह बिचरा श्याद अपनी पैंटी के लिए कर देता कुछा भाई मेरी परफॉमंस केसी थी अच्छा और बेतर हो सकता है अच्छा और एक सीन है एक्टिंग करने के लिए कहा पर ताड़ी की दुकान पर वो अच्छी जगह है उसके चलो ज़ो तरह वहां चलते है अरे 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 शांती से पीने भी न अज सुबा तो तरे हाथ को कुछ नहीं हुआ था क्या हुआ क्या करें आप फादर आटो रुका रहा था उसने मेरे हाथ को ही टककर मारी ब्रेक मारना भूल गया तो अपना मू रख देना था वहां पर एसा ही करना चाहिए था आओ वाओ बिजो कुट्टा दोनों की शाद थोड़ा फादर को दो मुझे भी दो अच्छा लगा थोड़ा पार्सल करू ताड़ी का बगिट का है वहां पर वहां पर पार्सल कर दो घर लेकी जाने के लिए हम तो अब गए आरो यह मुझे माल डालेगा आगे आओ खोलो यह ओरीजनल है फादर जिंगा तेरे दुकान पर कोई डिलिवरी नहीं हुई है तो इतने ताड़ी कैसे आगी तरे पस औरीजनल है यह फादर यहां पर एकी ताड़ी उतारने वाला है अगर वो लगाता इस जगा पर हर पेड़ से उतारेगा फिर भी यह बखेट फुल नहीं होगी तो फिर आज इतने फुल क्यों दिख रही है यह फादर आप यहां कैसे हैं फादर कितनी बार बोला है बच्ची को इस जगां पता है कि यह बस मुझे कंपनी दे रही और यार कितनी बार कहें तुमसे कि अपने दुकान की ताड़ी मिक्स मत करो करो ताड़ी में मिक्स जिंगा मैंने और फादर ने तुझे कितनी बार कहा कि अपनी ताड़ी में मिक्स मत कर मालिक वो फेक उसे प्रिकता हूं जाओ जाकर फेक उसे उन्हें मिक्स कैसे करते वह पता ही नहीं है अगर वो कुछ गलत करेंगे और कोई मरेगा या अंधा हो जाएगा इसलिए चेक करने के लिए बार-बार में यहां पर आता रहता हूं दुबारा असा नहीं होगा फादर में कह रहा हूं अरे जल्दी करो अरे पलट दे उसको चल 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 लगा या जो है चल बेटी आज ज़बारा मिक्सिंग करोगे ना तो मुझे यह बन करना पड रोज आईये मैं सच कह रहा हूं इंदाई कन्फिशन का क्या हाल है हाईगे मेरी बारात अरे जरा था इसके पास कोई और काम नहीं है कहीं भी पहुंच जाता है एक करी पारसल लेने आया हो फादर में सच में चल बिटी लगते है बरोसा कर लेंगे अ एक लेंड में कहों तोको मैसरी तो लग गए हिस में भाद में एक और पीता हूं कर चोर का क्या हमें कोई कोई नहीं कोई इ sings न дело कोई निकाल नहीं होगा नहीं तोब पूरा गाउ खाली कर देगा, कुछ ना कुछ करना होगा, फादर. फादर, मेरी तो कमर टूट गई, इस नारियल का कोई काम नहीं है, अगर मैं कल सोबा आओं तो… बात मत कर समझा, जब तक तो पूरा काम खतम नहीं कर देता न, तो मैं तुशे दिखाता हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ, फादर, मुझे टॉलेट जाना है, थोड़ी दिर के लिए घर चला जाओं क्या, उसके लिए यहीं पर इंतजाम कर सकता हूँ, मैं, क्या मसीबत है, पता इंटी कान के बालें भी चुरा ली, वो भी सीधा कान से, और वो उससे निकाल नहीं पाया, तो उसने सीधा उसका कान भी चीर दिया, क्यों है न, और दो पुलिस वालों के बारे में तो बात ही मत करो, चोर उनसे बहतर है, उसे ढूंड कर हमें रोकना पड़ेगा, पर वो क मेलते हैं फादर, उसने मेरे बीवी के साड़े तीन तोले के गहने चुराये फादर, वो नहीं आया तो बरबाद हो जाओंगा मैं, कुछ कीजिए फादर, चीक है, चलो चलो चलो, वैसे फादर हम लोग इसका क्या करेंगे अब, अब मचली को चारा डालना हो गया हो, तो सोने जाओ, वो महिनों से हर दिन बस यही कर रहा है, अब तक एक भी चोटी मचली पकड़ी क्या तुने, वो काट रही है फादर, मैं बहुत कोशिश कर रहा हूं, तो मत फसाओ, कुदो और पकड़ो, अन्ता पी, फादर थोड़ा टालेट जाओ क्या, जाने से पहले सारे नारियल दोबार स्टोर में रख देना, आसपास बहुत से चोट है, लगता है चैन से, जीने नहीं देगा मुझे, आप क्या कर रहा है पापा, आपके पास आधा लीवर बचा है, मुझे प्यास लग रही है बेठा, थोड़ा पीजे तो और थोड़ा जी पाएंगे, नहीं तो अगले बारिश से पहले उपर वाला बुला लेगा, तुम ये क्या कह रहे हो, डॉक्टर ने बोला है, टैबलेट के बाद एक या दो पैग ले लेना, नहीं तो वो तुम्हारे शरीर में अच्छे से काम नहीं करेगा, जरूर अच्छे से काम कराएंगे, तुम भी अगर आपको सुनना नहीं तो जो मन में आ करिये, ये प्यास तो भुस्ती ही नहीं, बागवान के लिए लीशा कुछ बताना है तो बता दो प्लीज, मतलब तुम्हें नहीं पता बात क्या है, मुझे कैसे पता होगा, जोई, भोले मत बनो ठीक है, तुम पता दो प्लीज, तुम आकर किस बारे में बात कर रही हो, तुम्हें मना किया था, फिर भी लीना के अकाउंट में 35,000 भर दिये, तुमने कसम कहा कर कहा था न मुझ से, कि तुम्हारा और उसका कोई रिष्टा नहीं है, धीरे बात करो, पापा का लीवर खराब है, एकान नहीं, वैसे भी कि अना काफी है? कि अना काफी है, में वरसा नहीं है, मैं तुम्हें कोई अनुश्रा ना है, अधिर्यार नहीं है, मैंने हमादा मादा आधे, और अधिरे प्रेम हैं। सुनो उसके पिता कुछ पैसा उधार चाहते थे तो मैंने बस उसके अकॉड में पैसे डाल दिया और जूट मन बोलो मुझसे जॉए ठीक है मैं जानती हो कि तुम्हारा यहां कितनी औरतों के साथ अफैर है तुम किस बारे में बात करियो लीसिया उसका भी सबूत दिखाऊं तुम्हें तुम्हें फूस्ट लीसी इस श्याइड मेरे दिल में आज तुम्हारा ख्याल आया है यह ख्याल है यह ख्याल है यह ख्याल है कोई कहानी है मेरे दिल में आज तुम्हारी उनाशाओं को पूरा कर सकता हूं कब आओगे तुम तुम आओगे कब मेरे दिल को तुम्हारा इंतजार रहता है यह कुट्टे क्यों इतना भॉंक रहे हैं पूरा मूड खराब कर रहे हैं उनको मूड से क्या लिना देना आ रहा हूं मैं तयार हो जाए है मेरे डार्लिंग पादर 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 कुंजॉए हूं जल्दी दर्वादे खोलो फादर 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 फोन सालेंट क्यों किया है कितनी देर से ट्राइ कर रहा हूं मैं क्या हुआ क्या बात पता है कतु थूरा जॉए की बीवी लिसी ने जहर पी लिया ऑस्पिटल लेकी जा रहे थे रास्ती में मर गई सच है मुझे बस अब ये भी फोन आया है जहां मुसीबत है पता नहीं है सहारत के दर्वान में ऐसा क्या आगया है सब आपकी वज़े से हुआ तो अब दोनों परिवार आराम से बैठ कर बाकी चीज़ें कर सकते हैं वो तुम पर डिपेंड करता है ठीक है अब तुम उनके शादी पर कौन सा गिफ्ट देना चाहते हैं उस पर कोई भाहस नहीं होगी जोर जबरतस्ति मत करना है पर्ले-शनली मिलता है सो oni अच्छे कहा चलो चलता है गोटाह्स पर्ण जोहाँ कई थेंकर आएक तरफ करने के लिए इसले कर आया और इसे गुमाकर यहां लगा दिया बीवी को शर्मा रहे थी यह देखता था ना नहाते वक्त इसलिए इसे घुमा कर लगा दिया चलो एच्छा तो आपको तो यह सुनाई दे रही है ना चल ज़रूर रही होगी चल लूंबडी शकुन तला के घर के इरद गूंते रहती है क्योंकि उसकी सोच ही बहुत घटिया है यहां पर हम ही शरीफ है तुम भी इतने पुरे नहीं हो अरे कहां से आ रहे हो तुम लोग अरे अम तालाब के उस पर पिच्टर देखने गए थे पुल्ली मुर्गन सच में अच्छा कैरेटर बढ़िया था क्या उसमें एकदम बढ़ तुम चाहते हो कि मुझे मार के तालाब में फेग दो हमारा मतलब नहीं था जाओ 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 वैसे ऐसे घूमना माद सीधे घर जाओ समझे हाँ हाँ बिल्कुए रुपना फादर की घूमरे पता नहीं है वहां पर और कोई भी है लोमडी है और उसका इलेक्ट्रिक खेल हाँ तो तो इसका खून पिलोंगा रलालालाला जोटा भूँथा टर्वाजेकства का फुमना था pods मने भी होसी नहीं देङए ने पिशाप कर रहा ही है और कोई ऑग होअरे बात ची की हवा लगती है तो मज़ा आता है है तो अबदर के टॉrau उन पहले हवा की ज़रूरत पढ़ती है, कि यादत बच्पन से ही है, बदलना मुश्किल है, तुम शकुंतला के घर के पास थे ना, क्या मैं, लाइट दुबारा तूट गई है, नहीं, मैं नहीं था, बुढ़े, तुझे रंगे हाथों पकड़ा था, और मैंने किसी और को देख मेरा घर बरबाद मत करो, देख, जैसा मैं कहता हूँ, वैसा ही कर, शरम भी नहीं आती है, इस उम्र में ऐसे ऐसे खेल खेलता है, किसी और के लिए मुझे पैसे देने पड़ते हैं, ये खत्म करना होगा, अ hoई जम्रो K intern होटे खिए और मैं वैस झाने हैं, किसम तर को कां़ा ही वाल फव किसी के आता हैं, किसी पस्योहाँ हुए जहें वाली हैं? अदिए जोई भाई? जा कर गड़ा कोट भाई वाई भाई भाई प्रदीजडर भाई जाल कि अविस्ट पर शेखें और अब तर अफ उस्ट अपर अब यहाँ अब तो कहां पर चले गए तो इतनी देर अब बात किया बताओ ना मुझे डराओ मत बस अफो तो दरजल यहां पर एक मर्डर हो गया है क्या? मर्डर? ओगाड कहाँ? कब? वह मैं तुशे पाद में पता हूंगा अभी सबसे पहले हमें स्टेशन जाना होगा फादर मुझे कनफेशन कर रहा है फादर हम मुझे के अभी MS फादर मैंने पाप किया है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो स्सारा वहान बादा कर दो मैं चलता हूँ पादर तुम कुछ गह रहे थे ना किसने किसे मारा मेरी हाथ पर काम परे हैं फादर जब हमने उससे मारा था तो वहां पर तीसरा अद्दीम मौचूद था अरे जाकर गड़ा खोद ना झाला या ऊकल उससे तुम किसे मारा यार यार, यार वहा हुण आपना प्लाव प्लाव यह बेस्ट है, वो हर सुबाउट कर यही सोचता है कि आज उसे किसे मारना है, हम खतम हो गए जो है भाईया तुने सील आप कन्फिसन सुना है, चर्च में हम जो कन्फिस करते हैं उसका लॉक, कोई भी फादर कन्फिसन का लॉक तोर नहीं सकता, चाहे भले ही कुछ भी हो जाए, कानून भी उससे मजबूर नहीं कर सकता जो है भाईया, वो फादर कोई मामूली आदमी नहीं है तो डर मत, मैं हूँ यहाँ मैं हुआ कर दिया लॉक थो Dalакс ओस्टाने Oooh जोई के कन्फिशन में पाप का प्राइश्चित मौजूद नहीं था, वो तो बस मुझे चुप कराना चाहता था, ऐसी चाबी जिससे मुझे वो बंद कर सकता है, उसने मुझे ये नहीं बताया कि उसने किसको मारा और क्यों मारा, तो मुझे अगर कुछ करना होगा, तो मुझे ये जाना है कि मरा कौन है, बस एक ही रास्ता है ऐसा करने का, भले ही कुछ भी हो जाया, लेकिन मुझे वो रास्ता लेना होता, ओ गाड, मेरा साथ देना इस काम में पादर पुझाओ भाई अभी के लिए मैं तुम्हें कुछ बता नहीं सकता क्या खिर हुआ क्या है समय आने पर मैं तुम्हें बताओ या नहीं बताओ फिर भी तुम समझ चाओगे ठीक है आज से मैं चाता हूँ तुम मेरे लिए कोई काम मत करो बस अपने हिसाब से रहो और मुझसे पूछना भी मत की क्यों अपसे बहुत सारी चीजें यहां पर अचानक से हो जाएंगी ऐसी चीजें जो हमें पूरी तरह से चौका देंगी जो कुछ भी हो जाए हम दोनों के बीची रहेगा कल रात साड़ी दस बजे के बाद तुम्हें वो प्रॉपर्टी पता है जो बेल बीचाने साली के लिए सटकी है वहां पर फावडा रख दो हां उसे पौधों के बीच में रख दो नारियल के पेड़ की नीचे कुछार भाई आपसे हमें संभल कर रहना होगा ठीक है अब इसे किस ने फोड़ा यह भी मेरे ही सर पे आएगा यह तो असली मुसीबत है कौन है कौन है कौन है कौन है बेवकूफ जो मूँ पर लाइट मार रहा है अरे फादर तुम तुम्हें क्या लगा दुबारा क्या यहां पर घासलेट के लिए आयो अरे फादर मैंने नहीं किया जब मैंने अपकी आँकों से देखा था तब भी तुम्हें यही कहा था तुम्हें मुझ पर भरोसा ही नहीं है बख्वास बन करो अपनी मैं इसका पैसा खल पंचेद आफिस में दे दूंगा ह जाओ घर जो खत्म करना पड़ेगा यह नहीं तो मैं कंगाल हो जाओंगा यह बेवकूफ कोन है कैसा जहर खरीदा है तुने तो नहीं मिलेगा मुझे लगी रहा था पता नहीं क्या चल रहा है यहां अमें गले से नीचे नहीं उतर रहा है ऐसा लग जली जाएगा इसके सा यहां से ढूंटा है मैं मैं भी साख चलता हूं अरे इस समय शकुंतला अराम से सो रही होगी क्योंकि यही उसका टाइम है सोने का तुमें कैसे पता अरे क्या बात कर रहा है इतना भी नहीं समझता क्या कैसा आत्मी आई यह क्या हो हो इसा हुए हम ने ढूंदने के लिए आ आपके आने के पहले हमारा हो गया चलो घर जाओ चलो इनके साथ ही जाओ आजा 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 ना सामान भी लेकर चले जाओ अटापे चर्च में जो नारियल उसके बारे में कह रहे है ना मुझे पता है लोग कहते हैं कि वहां पर सांप और भूत रहते हैं इसलिए यह आप आप फादर है ना तो आपके पास वो क्रॉस वगरा होगा उससे हमारी रक्षा होगी इसलिए आप हमारे साथ चलिए ना उफ बस शकुन के लाके कर साथ कुछ भी नहीं कर सकता हो अब फादर मैंने सिफ एक ही पेकपिती सच क्या रहा हो कसम से अब चलो जाता हूं जाता चलो ना भाई चलो जाता हूं जाता हूं चंगना चेरी से आरी हो गया नहीं फादर टेलर के पास गय थे इसके लिए फ्रॉक सिल्वानी है बोबाचन फोन करता है ना कुछ दिन पहले आया था वैसे इस हफते घर आने वाला है मामा चन ने बताया कि पिछले हफते वो उसस से पोला चिप में मिला था कि ठीक है उसके लिए यह कोई काम ढूंपाऊं तो उसे यहां पर बुला लूंगा तुम जा सकती हो चलो कि पादर फेस्टिवल के बाद के पहले संडे को हम हमारी बेटी की सगाई करने वाले है दोले के परिवार वाले भी मान गए है नहीं वो संडे नी उस दिन बुला चन के वेटी की शादी तहकी गई है वो फिक्स्ट हो गया है वो होगी अरे वाप्रे और उन्होंने इसके बार में कुछ भी नहीं कहा इसलिए पूरा परिवार वेलंकनी दर्शन करने गया है व होगा ना उसके बाद को या और संडे मुझे आज नदी के उस पार जाना है मैं बाद में मिलता हूं ठीक है तो चलता हूं मुझे जरा लेड हो रहा है बात करते हैं बाद हम भी जा रहे है आज शाड़े 11 बजे शकुंदला का बल बदल रहे है एलेक्ट्रिसिटी बोर्ट स कुछ काम नहीं होता है क्या तुमने भी पीना शुरू कर दिया मैं बस करी लेने आई थी करी पापा ने मुझे यहां बुलाया था कैसा बापे यह जाओ घर जाओ फादर मुझे आपसे कुछ कहना था लीजो को फोन करके समझाईये ना करवाईये वह थोड़ा अजीब हो क किया है और मुझे फोन भी नहीं करता चलो जाओ घर जाओ साज कहरे हो फादर दीन दिनों से उसने मुझे एक कल रहा है किया है जब मैंने उसकी बहन को फोन किया थो तो ने मुझ से कहां कि वह त 우린 पर गया है क्या आप उससे बात कह सकते और प्लीज मैं बात कर लूंग त पक्का फोन करोगे ना पक्का अरे करूंगा बोला ना तुम जाओ तादा चुम जा पक्का आरी कर दो मनें भी एहँ सक्था फिर ना तादा पयाम झाल यह झार मैदधा है, ब rising लात पाझ समय में? यहे हावा है लुगा है, यहे हमास इन रिडाने कि अकलोप समय कर ङूए हमाने कि अछिए में enhance 你 अर उचा हमास ऴुरना कि व वे कि अग्राने के बाझा है, लुआ झितात दुछ तिवरना कि फद्सके में पूहरा है झाल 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 इस वक्त यहाँ पर कौन है यह क्या चमगाद़ से पेदा हुआ था क्या झाल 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 जूट मत बोलो जोई ठीक है मैं जानती हूँ कि तुम्हारा यहां कितनी ओफ्तों के साथ अफैर है कि तुम्हें इसका भी सबूट चाहिए पता है जब तुम्हारा रिष्टा आया था तब सबने मुझसे कहा था कि तुम्हारा उस आइलन पर बहुत सारी लड़कियों के साथ अफैर है कि ध्यूंत धरक्रती रहती है मेरे पती हो मेरे साथ वफदान नहीं रहते कभी मेरे मेरे साथ बैठकर खंघ कर बात नहीं करते हो मेरी तरफ मुस्कुरा कर नहीं देखते हैं पस्लोगों के साफ़े दिखावा करते हैं आइलेंड पर तो इतनी सारी गर्फ्रेंज रखते हो तब भी यह चाहते हो कि मैं कुछ नहीं बोलू तुम्हें बीवी बनाके लाने से पहले मेरे बहुत सारे अफ्यार थे मुझे जो चाहिए वो तुम्हारे पास नहीं है मुझे एक तु नाम तो बता दे मेरे जो मन करेगा मैं वो करूंगा तुझे क्या तकलीफ है अगर मैं दूसरी रखता हूं तो तुझे मैं सब कुछ नहीं देता हूं क्या और क्या चाहिए तुम्हें खाना तो खिलाती हूं तु वो खा और चूप-चाप दूसरी बनके रहे यहां मैं बहुत सारे आफियर करूंगा क्योंकि मैं मर्द हूं अगर तुम कर सकते हो ना तो मैं भी कर सकती हूं तुम्हारी नहीं है पेकार हो रहत है यह तो तो मुझे हराने के लिए कुछ भी बक्वास करते रहेंगी नहीं है तुम्हारी अरे तो किस हरामजादे की है यह बता मुझे बता नहीं तो तेरे मा और बाप को यहां कलाना पड़ेगा और पूरे कहों के सामने तुझे पताना पड़ेगा कि यह लड़की किसकी है बता दे बता किसकी है बता दे बता किसकी है बता अरे बता दे सुनाई भी तो नहीं दे रहा है कैसा सस्पेंस है इस बारे में सिफ तुम दोनों को ही पता है अरे बापरे लगता है ये इसकी जान ले लेगा पता नहीं क्या होगा और पी लिस्या मुझे मेरा बच्चा चाहिए ये बात किसी तीसरों को पता नहीं चली चाहिए इसलिए तुम्हारा मरना ही बेतर होगा अरे अरे मारता लेगा इसे मैं उसे भी मार दोंगा पहले बच्चे के बाप को फिर उसे फिर मुझे भागो यहां से उसने उसे मार दिया होगा मुझे यकीने फादर बच्चे का असली बाप कौन है ये मैं सुन नहीं पाया जो कोई भी हो जोई उसे भी मार डालेगा अम जैसे सोचते हैं जोई वैसा नहीं है ये बात तुमने किसी और को बताई आप ये क्या बात करें मैं ये बात किसी और को क्यो बताऊंगा मुझे ये भी बताना पड़ेगा कि मैं वहां क्या कर रहा था और उस चक्कर में मैं भी फस जाओंगा किसी को बताना मत नहीं, बिलकुल भी नहीं वैसे भी मुझे आप से बात करके बहुत अच्छा लग रहा है दिलका बोर जलका हो गया लगता था पागल हो जाओंगा मैं अब मैं तुमको एक बात बताता हूँ अब इसके बाद अगर यहा एक नारियेल भी गायब हुआ ना तो उसके जिम्मेदर ही तुम्हारी फादर फादर किसोला का फादर है यह मैं मर्डर के बारे में बात कर आँशा और यह नारियल के बारे में क्या बक्वास हाई है फादर क्या फादर रोड ब्लॉप करके खड़े हैं जोई हा फादर तुम्हें कन्फिशन के नियम के बारे में पता है न वो जीजस और फादर के बीच में होता है हम किसी को नहीं बताते हैं पता है फादर पर इस साल के फेस्टिवल का जंडा लहराने से पहले मैं तुझे सूली पर चड़ा दूँगा जोई और मैं तुझे जेल में जरूर भेजूँगा वो भी कन्फिशन के राज को बताए बीना समझा मैं आर्यन तुरूतु के फादर विंसेंट कॉमबोना की इज़त करता पर मटन चीरी का आदमी कॉमबन वीसेंट की नहीं समझें दूआ दड़िया फादर विसेंट कॉमबना प्रेंस दा लॉर्ड आज और हमेशा के लिए निकाल चल निकल यहां से मैं चाहता हूं कि कल तुम मेरे घर मटन चरी जाओ मेरा कुछ समान लाना है वहां से वरके चेतन वहां पर तुम्हें पंदरा लाख रुपे देगा तुम्हें थोड़ी सी जमीन भी खरीद नी थे ना तो बिल बच्चन अपनी जमीन बेचना चाहता है तो थोड़ी अपने लिए खरीद लोग ठीक है पांच हजाद स्क्वार फिट तुम ले ले ना जो पश्चीम की तरफ है मचली के फार्म के पास बहुत अच्छी है पू होगा कि मैं अपनी भीवी के पास जा रहा हूं बस इतनी सी तुआ है और अब फेस्टिवल से पहले हमें आरियां तुरुतू में कुछ पठाखों की ज़रूत पड़ेगी तो बहुत समय हो गया हमने असली पठाखे नहीं देखे अरे अरे फादर आया फादर फादर रुक पंचायत के बारे में वो बिल्डिंग के रेंट के लिए जा रहा था किसी अच्छे इंसान को देना ठीक है नो तो वहीं करना फादर थोड़ा बाहर आईए ना मुझे आपसे कुछ बात करनी है किस बारे में अरे बाहर तो आओ ना फादर मानता हूँ कि वो थोड़ा दारुबास था मेरा बाई जोए कुटन खुशी से सेटल था उसके बिजनेस के साथ लेकिन तुम बीच में आ गया और उसे निकाल दिया वो मुश्किल से दो दिन रुका था खेत पे उसके बाद हमें पता ही नहीं कि वो आखिर गया कहा उसका दुबारा इस गाउं में दिखेगा नहीं समझा अज़ा स्टीफन यह बता तेरा बिटा कितनी साल का है यह शायद एक या डेट साल का अगर तु चाहता है कि इन हाथों से तो उसे खाना खिला सके तो अपने हाथ अड़ा वरना हो सगे पिछवाड़ात होने के लिए भी त साथ ना बचे तेरे छोटे भाई के गलत कामों की वज़े से मैंने उसे यहां से भेज दिया अगर उसके साथ कुछ बुरा होता तो वो उसके किस्मत है तो सिर्फ आरियान तुरुतु के फादर विंसेंट को जानता है समझाओ बहुरी शानी से पहले घर जा घर जाके काली चाए पी लेना और फिर फादर वरकेचन को पूछ लेना के विंसेंट कॉमबन कौन है फिर भी तसली ना मिलेना तो साथ बजे के बाद मुझे चर्च में मिलना ठीक है चलता हूँ जल हट भए जोई कुटन मिसिंग है वो सकता है वही उसका लवर हो तो जोई ने उसे भी मार दिया होगा कुछ सुना तो नहीं सुना देखो मैंने कुछ भी कहा नहीं और तुमने कुछ भी सुना नहीं संझे समझा तुमने कुछ नहीं सुना कुछ नहीं सुना हां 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 तुमने यहीं है फादर आपको मिलना होगा अच्छा होगा आप मिल लेंगे ठीक है सुनो मुझे लगता है कि यह रिश्वत बहुत लिता होगा यह सब ठीक तो है ना अरे रख लो रख लो हाँ अब हम चलते हैं जी ठीक है पुंचोई भाईया है चाहर रुको तो क्या बात है फादर अने सुनियापण को बुलाया है यहां बाउंडरी बनाओ और आसपास दिवार खड़ी करो सुनियापण बढ़िया काम करता है वो मटे प्रापड़ी का ध्यान ही चाहिए पर हमें चोरों का डर नहीं होना चाहिए मुझे कि ने उसे पकड़ कर रोक है न holiday मुझे लगता हमें जाना चाहिए है अधर है और अहम लोग वहां आ सकते है हाँ को यह students जमीन को बाट दिया बस अभी अभी आफिसर चले गए क्या हाले जोए बहुत बढ़िया जमीन खरीदा है कुंजु भाई फादर तुमने पूरा क्यों ने खरीदा सिर्फ थोड़ा हिस्सा खरीदा थी अगर आप कह रहे हैं फादर तो आज फेस्टिबल का जंडा लहरा दिय है ना फादर उससे पहले बहुत कुछ करना है सब सही हो जाएगा फादर जरूर चलता हूं फादर आजाओ आ मिलते हैं कि यह तो कुछ भी नहीं है मैं भी चलता हूं फादर मुझे लिजो के घर जाना है वो बच्चे कुछ मुशिवत में फस गए हैं और वो थोड़ा अलग रह रहे हैं कुछ दिन हो गया है वो अन भी नहीं लग रहा है ठीक है आप जाके पूछ तच करो बच्च अब फादर में जा सकता हूं अब फादर आप क्या हुआ सलमा मैं बबाचन को फोन करने के कोशिश कर रही हूं बहुत दिनों से फोन स्विचे नहीं हुआ है कम से कम 40 बर मैंने आज फोन राय किया होगा पर लग नहीं रहा है शायद उसका फोन काम नहीं कर रहा होगा नहीं फादर चार दिन पहले उसका फोन आया था आपको यादे मैंने आपको बताया था वह पॉंडी चरी जाने वाला था उसके बार से फोन नहीं किया उसने आ तो परमिश्वर की दया है तुम शांत हो जाओ क्यों परवा कर रही हो फादर हाँ वो कह रहा है कि वो चार दिन पहले ही चला गया था एक और मिसिंग साथीशन ने उसे मिल से फोन करने की कोशिश की पर वो उठा नहीं रहा लगता है वो लवर थे और एक बात है जो कुथान भी गुमशुदा है अरे उस बारे में भूल जाओ पर वो भी उसका फोन नहीं उठा रहा है मुझे लग रहा है कि वो पहले जैसे कुछ गलत काम तो नहीं कर रहे है फादर पुलिस में कंप्लेंड करूँ हाँ मुझे यकीन है वो किसी काम के नहीं है लगता है जो कुथान मिल में एक बार गया होगा कंप्लेंड फाइल कर देते हैं वैसे जो कुथान के वाँ उनने से मुझे फिक्र हो रही है एक काम करो तुम और मेंबर अभी पुलिस टे यह किस में गुसादू यहां थोड़ा काम में जो डाल गुद्रत का कौन सा हाथसा है तू मेरे बाप से पूछ लो तुमारे पिता को पता होगा क्या वह शाम तक पत्थर लेकर आ जाएंगे तुम्हें जैसा सही लेगे वैसा करो पूरा दिन चला जाएगा गड़ा खोदन लग रहा है के बारिशह की अगर हो गई तो सब तहस्नहस हो जाएगा अबेभकूफ सबसे काम आप मेरी आत्मा को शक्ति और हिम्मत देते हैं आप मेरे अंदर दीपक चलाते हैं और मेरे अंदर का अंधेरा आप हमेशा दूर भगाते हैं बोलो कुंजोई भाईया पादर यहां करबड हो गई है हमारी जमीन में जब वो खोद रहते तो उन्हें एक लाश में लिये यहां वहापर भीड है क्या हां तुमने पुलिस बुला ही मेंबर ने बुला है वो वो लोग रास्ते में ही है ठीक है अब तुम फोन रख दो मैं भी आता हूं चल्दी आओ है दीक है अ हाय अ कर दो कर दो कर दो आधे जोट लगी है क्या हुआ माल उताते समय पेड से घर गे क्या हुआ क्या है क्या तुम्हें कभी जमीन कोदते वकितलाश मिली है शाइद इसके तब्या ठीक नहीं है मुझे लगता है आराम करना चाहिए आभी भुखार नहीं अभी तो ठीक लग रहा है ऑज़े ज बदाये क्या सिरी निसर बहुत बुरा हाल है लाश की पहचान हो गई है लगबग एक हफ़ते पहले की लाश है इसलिए पहचानने में मुश्किल हो रही लेकिन आईडी कार्ड मिला है है यह तो लाश को पहले जिसने देखा उसका नाम लिख लो चलो जाओ सब की गवाही ले लो टेक है अरे बस करो समहालो अवने आटाओ अरे तु रोना बन कर अरे कोई समझा इसको वो बेचरा बस जिन्दगी की शुरुआत ही कर रहा था पता नहीं उसके साथ ऐसा क्यों हूँ यह आप क्या बोल रहा है मुझे यकीन है जॉई नहीं उसकी अत्या की है इल्डो से की छे उंगलिया थी उसके दाय हाथ में और सल्मा ने उसे पैचान भी लिया है सर कोई हिंट है क्या एक बात तो पक्की है मॉर्डर हुआ है क्योंकि इसके शरीर पे चाकू के निशान है चाकू भी मिली है कातिल बचके नहीं जा पाएगा ठीक है मैं चलता हूँ हो भी कुछ लगे तो मुझे फोन कीजिगा मैं तलाब के उस सरफ था तो मैंने सुना और मैं चर्च में था जब मैंने सुना बस दो दिन बचे हैं जंडा लेहराने में फादर सब कुछ हो जाएगा मैं सब कुछ समाल लूँगा तुम उसके बारे में फिक्र मत करो मैं आज भी जंडा लहरा सकता हूँ अगर मैं चाहूँ तो कोई नहीं कुछ बिगाड़ेगा ये बात तो तुम भी जानते हो अगले बारिश से पहले जॉए तुम उसे फादर विंसेंट कॉमबन की बात समझ सकते हो या फिर कॉमबन विंसेंट की बात मत्टा चरी का आद में और तुम्हारी इच्छ तो होने से इस जमीन पर तुम्हारा दिवार बनाना यह मेरे लिए जाल था ना तुम्हें लगा कि मुझे पता नहीं चलेगा फादर तो यसे फादर विंसेंट कॉमबना शायद गड़ा न खोदें पर कॉमबन विंसेंट के लिए वो बड़ा गड़ा खोदेंगे मुझे पता है वैसे फादर मैं चाहता हूं कि तुम यह देखो अगर यह किस ने देख लिया तो मैं तो गड़े में गिर जाओंगा ऐसा मेरे साथ जोए को पहले जोए का सर बचाना हो गया ना फादर अपने आपको बचाने के लिए मुझे इसमें मट डालो जोई अगर तुम इस बार जंडा लहराने वाले हो मैं सामने रहकर तालियां बचाऊंगा ठीक अना फादर प्रेज दा लॉर्ड अरे सुनो हमें यह रहना पड़ेगा यह सब काम के लिए हमें पोस्ट मर्णम जल्दी करवाना होगा यह उन्हें को लाना चाहिए पचास रुपे दो कि क्या मुझे पचास रुपे तेरी तो लोग यहां परेशान है और इसे रहर प्रेश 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 भाड़े एंगा यह जब झाल्दी बिम्हां प्रेश प्रेश रूपे टते तो लोगगा टीम्हां रादार्श। फादर वो रेजिस्टर दोगे क्या कल की एंट्री रह गई गई ठीक है आपको मुसक्रियों मिलना था जो बाई अब तुम्हें क्या बताऊं संतोशा मुझे बस एक घर बनाना था इसलिए मैंने वो जमीन बेल बीचीन से खरीदी थी और देखो क्या हो गया यहूं कि आमीं आए है उन्हें त्युनाल जेटी के पास तुम्हारे एक जमीन है जो तुम्हें बेचनी मुझे उस बारे में तुम्हे पूछ पूछना था आउन वैसे कुछ लोग उस जमीन को पहले ही देखकर गए हैं अगर सच मैं आपको लेनी है इसा कर सकता हो मैं लेके मुझे बस थोड़ा वक्त देना होंगा मुझे यूजर शम्शान भूमी से चुटकारा पाना है यह तक है यह पैसा कर सकते हैं तो तेरह आधर मुझे बुला रहे मैं भी आता हूं जल्दी है आधर इस गावों में और एक मर्डर बहुत जल्दी होने वाला है भले ही ये गलत है लेकिन मुशा भी कन्फेस करना पढ़ेगा एल्दोस का मर्डर जॉई ने किया है और बस एल्दोस ही नहीं उसने लीसी को भी मार दिया एल्दोस जॉई की बच्ची का असली बाब है जॉई ने एल्दोस को मार दिया जब उसे इस बारे में पता चला क्योंकि वो इस बच्ची से बहुत प्यार करता है वो नहीं चाहता था कि किसी और को ये बात पता चले है एल्दोस और लीसी को ही पता है उन दोनों मर्डर के बारे में उसने मुझे र कन्फिशन में बताया और उसने बस वो दो मर्डर ही नहीं किये उसने कहा कि वो और एक बाप करने वाला है और एक इंसान है जिसको इस बारे में पता है शेंतो जोई उसे भी मारने वाला है जिंजिन को उसने मारा है उनके बारे में तो भूल चाओ लेकिन शेंतो जोई का बहुत ही वफादार था और वो उसका अगला शिकार है और हमें उसे किसी भी हालत में बचाना होगा इसलिए भले ही एक पाप है लेकिन मैं यह करूँ गा बाहर चाओ तुम यहां क्या करे हो अगर तुम इन सारे कामों में शमिल हो तो तुम अपने पापों के बारे में मेरे सामने कंफेस कर सकते हो पर बस इसी कारण से मैं तुम्हें बचा नहीं सकता या फिर तुम्हें किसी और को सब कुछ बताना चाहिए फादर कॉनफेसर नहीं मैं सब कुछ बता दूँगा आप कि अब सुनो मेरा फोन गुम गया है अरे फोन ही तो है बूल जाओ हम नहीं ले लेंगे मैं अपने बहन के घर जाने वाला था वो मुझे देखेगी ना बहुत चोक जाएगी सभी को चौका देते हैं क्या बोलता एक पैग और पी लें क्या नहीं मैं नहीं प्यूंगा देखो अरे तुझो है हम तो चुपके से पी रहे थे पर तुमने हमें पकड़ लिया है थुवारे हाथ में क्या है जॉय बोतल है क्या है लकड़ी काटने साइट पर जा रहे हो हा क्या है कि मैं बहुत दुखी हो जाता हूँ लेकिन तुम्हें वहां मुझसे पहले होना चाहिए था उसके मरने से पहले उसने तुम्हारा नाम बताया था मेरा नाम मैं वहीं था जब उसने मुझसे ये बताया मुझे यकीन नहीं है और मैं तुझे यहीं मारना चाहता हूँ नहीं तो हर बार जब मैं तुझे देखता हूँ ना तो अपना कॉन्फिडेंस खो देता हूँ भार जब खो उसे थाम जाए जाकर गड़ा खोड तेरा नाम ज्वाए है न इसे ले जाओं क्या चला जा फादर अपनी सिंदगी बचाने के लिए ही सही पर कॉन्फेशन बताना गलत नहीं था क्या फादर कभी भी अपना कॉन्फेशन किसी से शेयर नहीं करते हैं भले ही कुछ भी हो जाए अंदर सहाब बहुत ही ज्यादा सवाल पूछ रहे हैं अब हमें समझ आ गया है कि यहां का असली गुनागार कौन है जब लाश को गड़े से बाहर निकाला था ना तो बहुत लोगों को लगा कि तू ही है और वैसे भी तू किसी कामकाद नहीं है तुम ही तो बहुत दिलों से दिखे नहीं इसलिए आप एकदम सही कह रहे हो भाई मैं बाल बच्चे वाला अदमी इसलिए बाहर गया था कमाने के लिए कि यहां पर लाश निकाल नहीं है अब कर दो देखाए दिए चला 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 पीछे इसके बीचे जाए इसके पारे क्या होगा इसक्ते क्या हो यहां पर किसी का कंफेशन देने वाले हैं ग्या है अरे इसे पीछे करो ना मैं दुबारा थाड़ी की दुकान पर खदम में रखोंगा अरे देखिये देखिये फादर आ गहे हैं जो ऐसे पांच मिनिट बात करना चाहता हूं वो अंदर है मुझे लगा नहीं था कि जाने से पहले तुम से मिल पाऊंगा इसलिए मैं याँ पर आया हूं और चर्च पर तो जंडा लहराया जाएगा लेकिन बदकिसमती से देखने के लिए तुम नहीं रहोगे जोई पर तुम भी नहीं रहोगे उसे लहराने के लिए है ना दर्णिये फादर शायद वो मुझे किसी भी तरह भी ले जाएंगे पर अगर मैंने ये मर्डर किया है तुम ने उसे दफनाया है तुम्हें मेरे साथ चलना होगा फादर तुम्हें ही अपना सर बचाना होगा जोई और मेरा सर तो वो गौड संभाल लेगा उस दिन तुमने मुझे जो दिखाया था वहां पर कुछ और भी चीज़ें हुई थी ना देखना चाहते हो तुम वहां पर पहले आये थे क्योंकि तुम्हें यकीन था कि मैं आकर गड़ा खो दूंगा और वहीं तुम्हारी वीडियो रिकार्डिंग कर दी मैंने कहा था ना अगली बारी से पहले तुम्हें सूली पर लटका दूंगा विंसेंट जो बोलता है वो करता भी है जो ही हम कोई रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे थे कि रात में लाइट कौन फोड़ रहा है इसने मुझे राइदी की कैमेरा लगा देते हैं वो भी एक पेड़ पर उससे मदद मिलेगी तो आज हमें उसी से फुटेज मिला है और उससे देख रहे थे तब हमने ये देखा हमसे गलती हो गई फादर हमें माफ करती जीए सच कह रहा हूं इशू आदेश देता है और प्रीस्ट वो सुनता है जोई तुमने लिसी को भी मार दिया ना लिस्या मुझे मेरा बच्चा चाहिए पर ये बात किसी तीसरी इंसान को नहीं पता चलना चाहिए बहतर यही होगा कि तुम मर जाओ और मैं उससे भी मार दूँगा जोई देखो मैंने जूट कहा था मैंने बस तुमसे पहस जीतने के लिए जूट कह दिया मैं सच बोल रही हूं विशास करो मेरा मैं बहुत गुस्से थी इसलिए जो मुमे आया बोलती गई मैंने जूट कहा तुमसे मुझे लगा कि वो अपने आपको बचाने के लिए कर रही है नहीं तो अल्दोस का नाम क्यों लेती वो किसी भी अजनभी का नाम ले सकती थी तुमने अभी भी नहीं बताया जोई कि तुमने उसे मारा या नहीं मैंने उसे मार दिया फादर जब मैंने वो सब सुना जो पानी उसने पिया था उसमें सहर था उसने सब कहा फिर उसके बाद पिया उसने मुझे दूसरे अदनी का नाम लिया था मैं अपनी बच्ची को चाहता था इसलिए मुझे विश्वास नहीं हो रहा था फिर भी मार दिया अल्दोस को भी फादर मैंने यह सब किया मेरी बच्ची को नहीं पता चलना चाहिए मेरी बच्ची को नहीं पता चलना चाहिए बच्ची को तसलिए अड़िए अड़िए और रच्ची को अड़त यहुआ अड़िए अड़िए यहां चलना छीए इस अड़िए आज़्वास अटीज़्वास और अड़िए ज़ल्या थायड हो जाओ खाई दो जाओ मिचे ने बीचा हो जाओ भूड कर जाओ मात मुसे ले जाओ य arriv जाओ फहां दालाइक कहेंकँ काईसें काई लाइक काई है शविसे सब슬ने के लिए नियूसे वूंथ लिए समर्ण Jobs काई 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 झाल के तो चाल कोई दो बाता है पादर, मुझे कुछ कनफेस करना है